Friends फ्रेंड्स आज के video में हम बात करने वाले हैं कि ब्रेकअप से कैसे निकला जाए। मतलब अगर आपका ब्रेकअप हो चुका है तो उसके, उसको आप कैसे हैंडल करें, how to come out of it. मैं आपको बहुत प्रैक्टिकल सजेशंस देने वाली हूँ इस video में। तो फ्रेंड्स आइए video शुरू करते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए हुए रेड बटन पे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन जो है उस पर भी क्लिक कर दीजिएगा। आइए video शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब किसी का ब्रेकअप होता है तो ये बहुत ही तकलीफ वाला टाइम होता है, बहुत ही बैड फेज होता है। आप एक चीज़ याद रखिएगा, ब्रेकअप में पांच चीज़ें, पांच स्टेप्स होते हैं, जैसा कि मैं कह सकती हूँ। लाइक आपको ये फाइव स्टेप से गुजरना पड़ेगा, तभी आप नॉर्मल लाइफ स्टार्ट कर पाएंगे। जब तक आपका फिफ्थ स्टेप नहीं आएगा तब तक आप नॉर्मल लाइफ नहीं शुरू करेंगे। अब ये आपके ऊपर है कि आप कितनी जल्दी फिफ्थ स्टेप तक पहुंच सकते हैं। ये फाइव स्टेप्स क्या है? सबसे पहले आता है डिनायल, उसके बाद आता है एंगर, उसके बाद आता है बार्गेनिंग, उसके बाद में आता है डिप्रेशन एंड लास्ट में आता है एक्सेप्टेंस। ये क्या है? सबसे पहले है डिनायल, मतलब आपका मन ये एक्सेप्ट ही नहीं कर पाता है कि आपका ब्रेकअप हो गया है। आपका तो सब चीज़ सब ठीक चल रहा था, परफेक्ट चल रहा था, आपका ब्रेकअप कैसे हो गया अचानक? ऐसे एक डिनायल होता है। कई बार ऐसा होता है कि हमें डाउट होता है, हमें सिग्नल्स मिल रहे होते हैं कि आपका पार्टनर चीट कर रहा है या आपके लिए सही नहीं है या आपके थॉट्स मैच नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम उसे ओवरलुक कर जाते हैं। तो इसलिए जब किसी का ब्रेकअप होता है तो सबसे पहले माइंड में आता है डिनायल की थॉट्स। आपका माइंड एक्सेप्ट नहीं करता है कि आपका ब्रेकअप हो गया है, ये चीज़ आपके साथ हो ही नहीं सकती है। माइंड बार बार ये बोलता है मेरा ब्रेकअप हो गया, I was so good to her और हिम, मेरा तो कितना परफेक्ट चल रहा था, वो कमबख्त वो जो है ना एक्स वाई जेड, वो आके पूरा बर्बाद कर दिया। डिनायल, इस तरह डिनायल रहता है। लेकिन धीरे धीरे माइंड एक्सेप्ट कर लेता है कि ये ब्रेकअप हो चुका और हमेशा के लिए हो चुका। कई बार माइंड ये भी सोचता है कि ये टेम्परेरी फेज है, गुस्सा है, आपका पार्टनर आपसे नाराज़ है, दो चार दिन में ठीक हो जाएगा। लेकिन जब दो चार दिन बाद भी जब ठीक नहीं होता है, आस्ते आस्ते माइंड ये एक्सेप्ट करता है कि आपका ब्रेकअप हो चुका और आपका पार्टनर अब आपके साथ नहीं है। इसके बाद आता है गुस्सा।
बहुत गुस्सा आता है अपने पार्टनर पे और उस सेकंड पर्सन पे अगर आपके पार्टनर ने आपको धोखा दे के किसी और से रिलेशन बना लिया है तो उस थर्ड पर्सन पे बहुत गुस्सा आता है और पार्टनर पे भी गुस्सा आता है। पार्टनर पे शायद उतना गुस्सा ना भी आए, आप उसे भोला भाला समझ रहे हैं, सिंपल माइंडेड समझ रहे हैं, जिसको किसी ने फुसला लिया, बहला लिया, कान भर दिए, आग लगा दी, ऐसा लगता है जैसे थर्ड पार्टी विलन है। तो एक गुस्सा आता है, छोड़ूँगा नहीं उसको। पार्टनर पे भी गुस्सा आता है, छोड़ूँगा नहीं, देख लूँगा, मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकता है कोई, मुझे धोखा कैसे दे सकता है कोई, बदला लूँगा, आग लगा दूँगा। बहुत गुस्सा रहता है मन में। ये नॉर्मल है, ये होगा, थोड़े दिन होगा। इस समय आपको अपने आप पे कंट्रोल रखना है, गुस्से में आके कुछ उल्टा पुल्टा नहीं करना है, कुछ गलत काम नहीं करना है। जब भी भी आपका माइंड गुस्से में आए, अपने आप को बोलिए काम डाउन, काम डाउन, माथा ठंडा करो, ठीक है मुझे एक्शन लेना है, मैं कुछ दिन बाद लूँगा। ऐसे बार बार अपने आप को बोल के अपने गुस्से को कंट्रोल में रखिए। ये हुआ गुस्सा वाला फेज। तो आप अभी आ गए हैं फेज टू, स्टेप टू पे। थर्ड होएगा, जब गुस्सा खत्म होता है ना, कई बार क्या होता है phase one and phase two together, ये भी होता है। उसके बाद आपके मन में आता है कि नहीं मैं उसे मना लूँ, मुझे तो वो चाहिए ही। आपके मन को, आपके माइंड को आपके पार्टनर की आदत पड़ चुकी है, आपको लगता है जैसे भी करके मैं उसे मना लूँ, मैं उसे पा लूँ, ठीक है थोड़ी सी गलत है, थोड़ा गलत है, कुछ ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं, ठीक है ना, we will work it out together. तब आप उससे बात करने की कोशिश करते हैं, उससे कांटेक्ट में आने की कोशिश करते हैं और आप उसके साथ बार्गेनिंग करना चाहते हैं कि ठीक है तुम जैसे बोलोगे वैसा ही होगा, तुम जो जो बोलोगे, जो प्रॉमिस करने बोलोगे मैं कर दूंगा या कर दूंगी, तुम जैसे बोलोगे सब ठीक है, ये वो। आप बार्गेनिंग करना चाहते हैं, आपका मन चाहता है मैं किसी भी तरह उसे पा लूँ। ये होता है फेज थ्री। ये नेचुरल है, ये सबके साथ होता है, आपके साथ कुछ अलग नहीं हो रहा है। ब्रेकअप का जो सिस्टम है ये बहुत पुराना है, ये कुछ नया नहीं हो रहा है, ये सबके साथ होता है, ये आप मान के चलिए। फिर जब आप देखते हैं कि आप अपने कांटेक्ट, अपने पार्टनर से कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं या आप उसे मनाने की चेष्टा कर रहे हैं लेकिन वो मान नहीं रहा है या आपको सब जगह से ब्लॉक कर दी है, तब आपको आता है डिप्रेशन। आप बेहद दुखी हो जाते हैं, आप बहुत रोते हैं, बहुत रोते हैं। रोइए जितना मन करे रोइए, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लड़कियों को ही रोने का अधिकार है। ब्रेकअप में दिल लड़कों का भी उतना ही दुखता है जितना लड़कियों का दुखता है। जितना मन करे आप लड़के हों या लड़की हों, जी भर के रोइए। कहते हैं आंसू जो हैं वो हील करते हैं, वो आपकी तकलीफ को कम करते हैं। इसलिए अपने आप को रो लेने दीजिए, चिल्ला चिल्ला के रो लेने दीजिए। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, कुछ भी उल्टा पुल्टा नहीं है। ये फेज से आपको निकलना ही पड़ेगा। इसके लिए आप अपने आप को बिजी करिए। आप में जो गुस्सा है, जो डिस्पेयर है, डिप्रेशन है, जो एक मतलब कि एक बेहद हर्ट वाली फीलिंग है, उसको आप किसी चीज़ में चैनल कीजिए। मतलब कोई फिजिकल एक्टिविटी कीजिए, walking, jogging, gymming, weight lifting, boxing, जो मन करे उस एनर्जी को, उस हर्ट को आपको फिजिकल वे में बाहर निकालना होगा। तभी आपका जो गुस्सा है, जो हर्ट है, जो डिप्रेशन है, वो सब ख़त्म होगा। It will take time. मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि ये दो चार दिन या एक हफ्ते में हो जाएगा, टाइम लगता है। लेकिन क्या होता है, हम अपने आप को वो टाइम नहीं देते हैं। हम बहुत हड़बड़ में होते हैं क्योंकि हमारे माइंड को एक हैबिट बनी हुई है उस पार्टनर के साथ रहने की, उसके साथ सब चीज़ शेयर करने की। तो अचानक से एक वैक्यूम सा हो जाता है, इसलिए हम बहुत हड़बड़ में होते हैं। हड़बड़ में क्या होता है, या तो हम बहुत बार्गेनिंग करते हैं, बहुत प्लीडिंग करते हैं, प्लीज़ प्लीज़ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, या फिर हम किसी गलत पार्टनर को, किसी गलत पर्सन को अपना पार्टनर फिर से बना लेते हैं, किसी और को सिलेक्ट कर लेते हैं। गलत लोग इसका फ़ायदा उठाते हैं। जब आप वल्नरेबल हैं, जब आप एकदम कमज़ोर हैं, उस समय कोई गलत इंसान भी अगर आपको आके थोड़ा सा ऊपरी प्यार दिखा दे, आप उसकी तरफ झुक जाएंगे। इसलिए जब तक आपका मतलब इस तरह उस समय आप किसी और को अपनी लाइफ में मत आने दीजिए। उस समय आप कुछ गलत डिसीजन कर बैठेंगे जिसका आपको बाद में अफसोस होगा। इसलिए पहले अपने जो दुख है, अपनी जो हर्ट है, आपकी जो उसके साथ की हैबिट है, जो गुस्सा है, उस पर कंट्रोल करिए। तो एक फिजिकल एक्टिविटी जो भी आपको अच्छी लगती हो, आप वही एक्टिविटी करिए, हेल्दी हैबिट करिए। प्लीज़ आप अल्कोहल और ड्रग्स में मत पड़िए। कभी कभार अल्कोहल लेना ठीक है, लेकिन दुख से निकलने के लिए, कई लोग बोलते हैं दुख से निकलना है तो रोज़ पियो, दिन भर पियो, लेकिन आप तो अल्कोहलिक बन जाएंगे, आप दुख से नहीं निकलेंगे, आप अल्कोहलिक या ड्रग एडिक्ट बन जाएंगे। इसलिए इसके चक्कर में मत पड़िए और अपनी जो पेन है, हर्ट है, उसको एक बॉक्सिंग, रोइंग, बोट रोइंग, ये सब फिजिकल एक्टिविटीज़ जो होती हैं इनसे गुस्सा निकलता है। जब ये फेज़ ख़त्म हो जाएगा, इसमें आपके ऊपर है कि आप ये फेज़ कब लाते हैं अपनी लाइफ में। ये जो स्टेप फोर है ये आपकी लाइफ में कब आता है, ये आपके ऊपर है कि आप किस तरह इसको हैंडल कर रहे हैं। कोई कोई इंसान दस पंद्रह दिन में भी ये फेज़ ला सकता है, कोई कोई इंसान को महीना दो महीना भी लग सकता है। ये अपनी अपनी माइंडसेट की बात है, अपनी अपनी सोच की बात है। तो आप ये करिए, उसके बाद में आप देखेंगे आप में एक एक्सेप्टेंस आ गया है कि मैं अकेला नहीं हूँ जिसका ब्रेकअप हुआ है, बहुत लोगों का ब्रेकअप होता है, इससे भी बुरा ब्रेकअप होता है। इस तरह आपके माइंड में एक एक्सेप्टेंस आ जाएगा कि दुनिया में सबका ब्रेकअप होता है, मेरा भी हुआ, ठीक है, लेकिन अब मुझे आगे बढ़ना है लाइफ में, अपना करियर पे ध्यान देना है, स्टडीज़ पे ध्यान देना है, काम पे ध्यान देना है, अपने प्रोफेशन पे ध्यान देना है। इस तरह आप सोचेंगे और आप देखेंगे कि अपने आप आप में आ गया है। इसके आपको फोर्सफुली नहीं सोचना पड़ेगा। जब आप अपने एंगर को और हर्ट को ओवरकम कर लेंगे और तब आप में ये एक्सेप्टेंस जो फिफ्थ स्टेज है ये अपने आप आ जाएगी, और जब ये आ जाएगी तब आप एक नए Relationship के लिए रेडी हो जाएंगे मेंटली, इमोशनली। तब आप के पास कोई, आपकी लाइफ में कोई और आएगा तो आप कोई गलत डिसीजन नहीं लेंगे, उल्टे आपके प्रीवियस Experience की वजह से आप और सोच समझ के एक नए रिलेशन में एंटर करेंगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये video आपको हेल्प करेगा how to come out of breakup successfully. And अगर पसंद आया हो ये video मेरा तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक भी जरूर करिएगा और जिसे ज़रूरत है उसके साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। देखने के लिए thank you. आज के लिए इतना ही, बाय बाय।